क्लॉक टावर थाना अंतर्गत बीती रात चोरों ने एक मकान से हजारों की नकदी सहित सोने के आभूषणों पर हाथ साफ कर दिया। मकान मालिक की रिपोर्ट पर क्लॉक टावर थाना पुलिस ने चोरों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पहाड़गंज मालियों की बगीची निवासी देवी ने बताया कि इस क्षेत्र में देर रात तक असामाजिक तत्वों का जमावड़ा लगा रहता है, जिसके चलते इस इलाके में कई संदिग्ध गतिविधियों का संचालन हो रहा है। बीती रात कोई शातिर घर के दरवाजे का ताला तोड़कर दो बक्सों में रखी पंद्रह हजार रुपए की नकदी, सोने के टॉप, सोने की अंगूठी, चांदी की पायजेब, महंगी साड़ियां सहित तीन मोबाइल फोन चोरी कर ले गए। चोरों ने मंदिर में रखी माताजी की मूर्ति से भी सोने का ताबीज चुरा लिया।
रात की एक डेढ़ बजे के बाद में कुंडी टूटी हुई मिली, हमारे बाहर के कुंडे हुए लगे कुंडे लगे हुए थे और अंदर से माल, टोपिस, पाइजेब, पंद्रह हजार कैश, साड़ियाँ, तीन टेलीफोन ले और तीन फ़ोन ले गए। माता की मंदिर से ताबीज आबीज सब उठा के ले गए और सुबह उठ के देखा तो ये हमारे कुंडे लगे हुए थे और बाहर दूसरों से खुलवाए, ये गेट खुला हुआ था। जिसके बाद देखा तो सारा मकान, सारा कमरे में सामान बिखरा हुआ, सारे सामान गायब हो गए।
सामने देखो।
जिस जिस जिसके बाद बच्चे जाके पुलिस थाने में, टावर थाने में उधर जाके फ़ोन किया।
फिर
फिर अब वो तहकीकात चल रही है।
लगभग कितने रुपए का सामान चले गया आपका?
नब्बे रुपये, नब्बे नब्बे हज़ार का चला गया हमारा।
कैसे, यानी क्या गेट कैसे तोड़ के घुसे अंदर चोर?
वो गेट तोड़ के पता नहीं ऊपर से आए, पता नहीं वो कुंडी, खाली कुंडी टूटी हुई थी और ताला अंदर ही अटका हुआ था।
सामने देखिए।
कह नहीं सकता साथियों का लगता है किसी का लगता है किस पे करे ये?
हो सकता है गली वाले भी हो सकते हैं।
किस तरीके से घुसे अंदर चोर?
ये तो कहने से ऊपर से घुसे होंगे ऊपर से घुसे होंगे।
सामने देखिए भैया।
फिर जब सुबह उठ के देखे तो ताले वाले सब टूटे हुए मिले थे।
दरवाजा गेट बंद।
दरवाजे के दूसरे से खुलवाया हमने बाहर से।
अलवरगेट थाना पुलिस ने शादी का झांसा देकर जबरन शारीरिक संबंध बनाने और बदनाम करने की धमकी देकर ब्लैकमेल करने के आरोपी को गिरफ्तार करने के बाद गुरुवार को उसका जवाहरलाल नेहरू अस्पताल में मेडिकल करवाया। अलवरगेट थाना प्रभारी सांवरमल नागोरा ने बताया कि 20 फरवरी को एक कॉलेज छात्रा ने थाने में पेश होकर अपने पड़ोसी प्रमोद के खिलाफ शादी का झांसा देकर जबरन शारीरिक संबंध बनाने और बदनाम करने की धमकी देकर ब्लैकमेल करने का मुकदमा दर्ज करवाया था। तब से भजनगंज निवासी प्रमोद फरार चल रहा था। बुधवार को मुखबिर की सूचना पर थाने के सब इंस्पेक्टर रामेश्वर लाल ने भजनगंज से आरोपी प्रमोद को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने गुरुवार को आरोपी का मेडिकल करवाकर जांच शुरू कर दी।
दिनांक बीस दो चौदह को थाने पे एक मुकदमा दर्ज हुआ था। पीड़िता ने दर्ज कराया था कि उसके पड़ोस में रहने वाला प्रमोद कुमार नाम का व्यक्ति उससे पिछले तीन साल से ताल्लुकात बनाए हुए हैं और उसको शादी का झांसा दे के लगातार उसका शोषण करता रहा। इस पर हमने रिपोर्ट दर्ज कर ली थी। रिपोर्ट दर्ज करके मेडिकल मुआयना करवाया और उसके एक सौ चौंसठ के बयान करवाए। अनुसंधान से पाया गया कि प्रमोद कुमार का नाम का आदमी इसको वाकई तीन साल से इसको शादी का झांसा देके और इसका साथ देह शोषण कर रहा था। जब उसने शादी के लिए कहा तो इसने मना कर दिया। इस पर पीड़िता ने हमारे पे मुकदमा दर्ज कराया। आज हमने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी प्रमोद कुमार रेलवे में नौकरी करता है, जिसको हम गिरफ्तार करके उसका मेडिकल मुआयना करवा के आगे की कार्रवाई करेंगे।